प्यार, प्रेमी और प्रेमिका की बहुत सी कहानियां सुनी होंगी, लेकिन ये ऐसी कहानी है जिसे सुनकर सब हैरान हैं। झारखंड के गोड्डा से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जहां फेसबुक से हुए प्यार को एक लड़की सच समझकर अपने प्रेमी से मिलने मुंबई से गोड्डा आ गई, लेकिन जब उसका हकीकत से सामना हुआ तो उसके पांव तले जमीन खिसक गई। उसका प्रेमी अव्वल दर्जे का फ्रॉड निकला। प्रेमिका ने सड़क पर खड़े होकर अपने प्यार की दुहाई दी, लेकिन धोखेबाज प्रेमी ने बीच बाजार में उसकी पिटाई कर दी। यही नहीं, प्रेमी ने अपनी प्रेमिका के पर्स से करीब 1.5 लाख नकद और जेवरात चुराए और चंपत हो गया। मुंबई से लड़की के पहुंचते ही प्रेमी उस पर लात घूंसे बरसाने लगा। प्रेमिका उसके सामने गिड़गिड़ाती रही, लेकिन उसने एक नहीं सुनी। मामला सामने आते ही पुलिस ने फौरन एक्शन लिया और आरोपी प्रेमी को गिरफ्तार कर उससे जेवरात और नकदी बरामद कर ली। पुलिस ने बताया कि पीड़िता को युवक ने फेसबुक पर अपने प्रेम जाल में फंसाया था। कोरोना के इस संकट काल में तेलंगाना की एक बिटिया जो कर रही है, उसकी राज्य में हर तरफ चर्चा है। 16 साल की देवीश्री डॉक्टर अनंत सेवा फाउंडेशन नाम के एनजीओ से जुड़ी वॉलंटियर है और लावारिस लाशों का अंतिम संस्कार कराने में हाथ बटाती है। इनमें कोविड-19 से जान गंवाने वाले लोगों की लाशें भी शामिल हैं। पहले ये एनजीओ ऐसी लावारिस लाशों के अंतिम संस्कार में मदद करता था जो रेलवे ट्रैक पर क्षत विक्षत हालत में मिलती थी। कोरोना महामारी का प्रकोप बढ़ने के बाद ये एनजीओ इस संक्रमण से मरने वाले लोगों के अंतिम संस्कार में व्यस्त है। आमतौर पर इस एनजीओ को पुलिस से ऐसी लाशों के बारे में सूचना मिलती है जिनका कोई दावेदार नहीं होता। एनजीओ के लोग फिर मौके पर जाकर ऐसी लाशों का अंतिम संस्कार करते हैं। अब बात करते हैं इंसानों को प्यार करने वाली मशीन की। अमेरिका की एक कंपनी बेहद वास्तविक महिला रोबोट्स बनाने के लिए जानी जाती है। रियल डॉल नाम की इस कंपनी ने इंस्टाग्राम पर एक ऐसे ही वुमन रोबोट की तस्वीर शेयर की। इस पोस्ट को देखने के बाद कई फॉलोअर्स हैरान रह गए जब उन्हें पता चला कि ये कोई असली महिला नहीं बल्कि एक रोबोट है। इस वुमन रोबोट का नाम ओलिविया है और इस तस्वीर में इस रोबोट को रोते हुए देखा जा सकता है। कई फैंस को लगा कि रियल डॉल कंपनी ने एक महिला का फोटो शेयर किया है जो काफी इमोशनल है। हालांकि जब इन फॉलोअर्स को सच्चाई पता चली तो वो दंग रह गए। ये डॉल्स अपने हाव भाव बदल सकती हैं, अपना सर हिला सकती हैं और कस्टमर से बात भी कर सकती हैं। इन डॉल्स की आंखें घूम सकती हैं और ये पलकें भी झपका सकती हैं। इससे पहले ऐसा फीचर किसी और रोबोट में उपलब्ध नहीं था। न्यूज़ तक ब्यूरो।